नमाज़ पढ़ते हुए जो वज़ू बनाते में ही शक हो गया था हाफिज जी को।
अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ये तस्वीर आप देख रहे हैं, अभी वीडियो भी दिखाऊंगा, थोड़ा सा सब्र करिए। इस देश में मुसलमानों का बहिष्कार किया जाता है, दुकानों मकानों से निकाला जाता है, संबंध तोड़ा जाता है। और कुछ लोग कहते हैं कि हमें सिर्फ मंदिर चाहिए, पैसे नहीं चाहिए, रोज़गार नहीं चाहिए। और ये सारी बातें सरकारी ताकत के मुताबिक वो बोलते हैं, बोल तो देते हैं, कुछ लोग मान तो लेते हैं, लेकिन कसम से जब पेट के अंदर भूख लगती है ना, भूख की आग जब जलती है तब उसे एहसास होता है। उसके बाद सरकारी ताकतों को ठुकरा कर, क्योंकि सरकार से पहले उसने रोज़गार मांगा ही नहीं, सरकार क्या देगी, तब उसे ठुकरा कर लास्ट में मजबूरन मुसलमानों के अंदर उसे घुसना पड़ता है। मुसलमानों का भेष मुस्लिम का नाटक करके मुस्लिम बस्तियों में घुसते हैं, यहाँ तक कि मस्जिद के अंदर भी ये चचा घुस गए थे। आप देखिए, कोई भी ऐसे हुलिया देखकर कोई भी नहीं कह सकता है कि ये मुसलमान नहीं है, बिल्कुल परहेजगार लग रहे हैं और नमाजी लग रहे हैं। मस्जिद के अंदर घुस गए थे रमज़ान के महीने में ज़कात का पैसा मांगने, आप देख सकते हैं। और ऐसे ही कुछ लोग कहते हैं कि हमें कुछ नहीं चाहिए, हमें सिर्फ ये चाहिए वो चाहिए। बहरहाल मस्जिद के अंदर घुसे थे, ज़कात का पैसा इकट्ठा किए थे, इकट्ठा कर रहे थे नमाज़ पढ़ने के लिए। जब नमाज़ का टाइम हो गया तो अकेला कैसे भागते, तब नमाज़ पढ़ने के लिए वज़ू बनाने लगे। लोग जब देख रहे थे कि इस इनका जो तरीका है वज़ू बनाने का ये कुछ अलग तरीका है, तो लोगों के अंदर शक हो गया और शक के कारण लोगों ने पकड़ लिया। तहकीकात के मुताबिक तहकीक करने के बाद आधार कार्ड में आप देख सकते हैं श्यामनाथ नाम निक-, निकल रहा है। और पुरानी तस्वीर देखिए, लगता है कोई बाबा है, मंदिर का बाबा है। दोस्तों, ये वीडियो दिखाने का यही मकसद है कि ऐसे ही कुछ लोग नेताओं के चक्कर में आकर मुसलमानों से आखिर दुश्मनी क्यों कर लेते हैं, मुसलमानों पर आखिर हमला, कई जगह हमले भी हो जाते हैं, इस तरह हमले क्यों करते हैं।